डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आज के बायोलॉजी क्लास में, जिसमें मैं आप सभी को क्लास नाइन्थ के बायोलॉजी का पहला chapter cell the fundamental unit of life का एक बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक समझाने वाला हूँ, कवर करने वाला हूँ, जिसका शीर्षक है protoplasm theory. इसके पहले जो है सेल से संबंधित हमने बहुत सारे टॉपिक्स ऑलरेडी कवर कर दिए हुए हैं। तो चलिए आज का जो वीडियो लेक्चर है protoplasm theory के ऊपर उसको स्टार्ट करते हैं और जानते हैं इसके बारे में बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट फैक्ट्स। सो पहला फैक्ट है कि देखो ये जो protoplasm theory है वो एक साइंटिस्ट के जरिए दिया गया था जिनका नाम है मैक्स शुल्ज। और ये जो सेल, ये जो protoplasm theory है, इस protoplasm theory के अकॉर्डिंग सेल जो होते हैं वो इम्पोर्टेंट कंस्टिट्यूएंट के रूप में protoplasm वाले लाइफ के फिजिकल बेसिस होते हैं। अब ये protoplasm क्या है, तो देखो सेल के अंदर जितने भी पदार्थ पाए जाते हैं वो सारे के सारे जो है protoplasm कहलाते हैं। और ये जो वर्ड है protoplasm, ये नाम एक साइंटिस्ट के द्वारा सजेस्ट किया गया था जिनका नाम है जैन इवांगेलिस्टा पुरकिंजे। ठीक है, तो ये नाम याद रखना है आप लोगों को जो है कि जैन इवांगेलिस्टा पुरकिंजे जो है वो protoplasm नाम दिए हुए हैं और मैक्स शुल्ज ने protoplasm theory दिया हुआ है। अब देखते हैं protoplasm है क्या, इसका जो है स्ट्रक्चर कंपोजिशन वगैरह कैसा होता है। देखो अभी तो मैंने बता दिया था कि protoplasm क्या है, तो protoplasm जो है वो वो सारे पदार्थ है जो कि सेल के अंदर में पाए जाते हैं। सेल के अंदर में जो भी चीजें पाई जाती हैं वो सारे पदार्थ जो हैं, देखो सेल मेम्ब्रेन को सेपरेट कर दो और बाकी जो भी चीज बच जाता है न्यूक्लियस, साइटोप्लाज्म, वो सारा का सारा मिलकर कहलाएगा protoplasm. तो अब जानते हैं इसके बारे में कुछ और इफेक्ट्स। तो देखो ये जो protoplasm है वो एक्चुअली एक colourless vital semi पर, sorry semi transparent and semi liquid होता है। यानी कि जो है एक ये कलरलेस पदार्थ है जिसका कोई कलर नहीं होता। दूसरी बात कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण पदार्थ होता है ये किसी भी लिविंग सेल के लिए। तीसरी बात ये कि ये सेमी ट्रांसपेरेंट होता है, यानी कि जो है कंप्लीटली ट्रांसपेरेंट भी नहीं और ओपेक तो बिल्कुल नहीं। ठीक है, तो इस तरीके से इसको हम सेमी ट्रांसपेरेंट बोलेंगे। और नेक्स्ट चीज की ये सेमी लिक्विड होता है, यानी कि लिक्विड और अदर चीजों का जो है ये मिक्सचर होता है। ठीक है, तो उम्मीद कर रहा हूँ कि ये तो आपको समझ में आ गया कि protoplasm theory क्या है। अब हम लोग पढ़ रहे हैं protoplasm क्या है, तो इसमें भी मैंने बताया था protoplasm जो है वो एक colourless vital semi transparent and semi liquid होता है। अब देखो ये जो protoplasm होता है वो एक्चुअली सेल के अंदर में जितने भी वाइटल एक्टिविटीज़ होते हैं, उन सभी वाइटल एक्टिविटीज़ के लिए जो है एक मीडियम के रूप में काम करता है। साथ ही साथ अगर हम लोग बात करें कि ये किन किन चीज़ों से मिलकर बना होता है तो ये जो protoplasm होता है, ये ऑर्गेनिक सबस्टांसेस और इनऑर्गेनिक सबस्टांसेस दोनों ही प्रकार के सबस्टांसेस से मिल करके बना होता है आपका protoplasm, ठीक है। अब देखो ये जो पहला बात, अब हम लोग एक ही करके जानेंगे कि ऑर्गेनिक वो कौन कौन से सबस्टांसेस जिनसे मिलकर बना होता है और इनऑर्गेनिक सबस्टांसेस कौन कौन से होते हैं जिनसे ये मिलकर के बना होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग इनऑर्गेनिक का। देखो इनऑर्गेनिक में जो है सत्तर परसेंट तो ये पानी से मिलकर बना होता है, यानी कि protoplasm का जो इनऑर्गेनिक वाला पार्ट होता है जिससे कि वो मिलकर बना होता है, उसमें सत्तर परसेंट पानी हो गया और तीस परसेंट में कुछ एलिमेंट्स आ जाएँगे, जैसे कि कार्बन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, सोडियम हो जाएगा, इसी तरीके से जो है आपका पोटेशियम हो जाएगा, कैल्शियम हो जाएगा, आयरन हो गया। और इन सभी एलिमेंट के अलावा भी जो है इसमें बहुत सारे अदर जो है सल्फेट, फॉस्फेट, कार्बोनेट, क्लोराइड जैसे आयन होते हैं। साथ ही साथ जो है कुछ सॉल्ट्स एंड गैसेस भी होते हैं, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, ऑक्सीजन हो गया, ठीक है। और देखो ये सब जो है ये एक्चुअली डिजॉल्व फॉर्म में रहते हैं। वही अगर हम लोग बात करते हैं ऑर्गेनिक सबस्टांसेस में, तो ऑर्गेनिक सबस्टांसेस के अंदर में फैट्स हो जाएँगे, प्रोटीन्स हो जाएँगे, कार्बोहाइड्रेट्स हैं, न्यूक्लिक एसिड्स हैं एंड एंजाइम्स हैं। तो ये सारे पदार्थ जो है होते हैं जिनसे कि मिल करके किसी भी सेल का protoplasm बना होता है। तो आपने आज जाना है protoplasm theory के बारे में कि protoplasm theory किसने दिया था और साथ ही साथ जो है वो जो वर्ड है protoplasm ये किसने दिया था, protoplasm होता क्या है, protoplasm किससे किससे मिलकर के बना होता है, यानी कि उसका कंपोजिशन जाना। तो आज की क्लास को अटेंड करने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.